सो हे गाइस, एक बार आप अभी इन्फॉर्मेशन सुन लीजिए, फिर दोबारा लिखिएगा। So hey guys, welcome back to a new video. So आज की वीडियो होने जा, जा रही है BHDAE 182 Hindi भाषा और संप्रेषण के ऊपर। सो इनकी कुछ इंपॉर्टेंस इन्फॉर्मेशंस है कि आपको जो assignment में जो गलती इन्होंने की है, जिस जिनके assignment है वो। सो, आपको सबसे पहले assignment आपको जब लिखेंगे आपको एक हेडिंग देनी है कि आप कौन सा खंड लिख रहे हैं, फिर एक लाइन का गैप देना है। इन्होंने ये सब कुछ नहीं किया है। और फिर अपना क्वेश्चन उतारना है और फिर आंसर अपना देना है जो कि इसमें लिखा हुआ है सब। उसके पहले आप अपने सारे पेज जितने भी आपको लिखना है उसके एक दोनों एक साइड तो मार्जिन दी रहती है और दूसरी साइड आपको अपनी स्केल से मार्जिन दे देनी है एक इंच तक या उससे थोड़ा सा कम, ठीक है। इन्होंने एक छोटी सी और गलती की है जिनकी assignment है, आंसर उनके पूरे सही है, <clears throat> लिखने का तरीका भी बहुत अच्छा है, राइटिंग भी बहुत अच्छी है। इन्होंने जहाँ गलती हो गई वहाँ वाइटनर लगा दिया कि कृपया करके आप लोग अपने गलती को वाइटनर ना लगाएं, और अगर लगा भी दें तो कोशिश करें कि उसके ऊपर लिख के उसको सही कर दें। इन्होंने जहाँ लगाया वहाँ पे वाइटनर रहने ही दिया, सूखा छोड़ दिया, जैसे मैं कहूँगा लगाया ही नहीं। और जहाँ पे भी इन्होंने वन लिखा, फिर उसके आगे जो लाइन लिखी उसके बाद एक लाइन का गैप देके फिर टू लिखना चाहिए, फिर टू की पूरी कहानी लिख के फिर जब थ्री लिखना है तो फिर एक लाइन का गैप देके थ्री लिखना चाहिए। लेकिन ऐसा इन्होंने कहीं पर भी नहीं किया। ऐसी बात नहीं है, गलत नहीं है, लेकिन ये assignment लुक्स थोड़ा सा कम कर देती है। मार्जिन दे देंगे ना, सो आपके पेज अगर साइड से मुड़ेगा भी ना तो वो आपको बेकार नहीं लगेगा, उनको सीधा नहीं करना पड़ेगा टीचर्स को, वो ये सब चीज़ों पे थोड़ा ध्यान देते हैं। और जो अगर अगर आप अपनी assignment लिख रहे हैं तो इन्होंने एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट गलती की है, पेज नंबर नहीं डाला है कहीं पर भी। अगर कहीं से गलती से पेज आगे पीछे हो भी जाए तो टीचर्स भी नहीं समझ पाएंगे कौन सा पेज आगे हुआ है कौन सा पेज पीछे हुआ है। सो अपने पेज नंबर ज़रूर डालें, डेट भले ही ना डालें। डेट डालनी क्यों है, क्योंकि उससे कोई लेना देना है ही नहीं डेट से तो उनका, लेकिन पेज नंबर तो इन्होंने कहीं डाला ही नहीं है। पेज नंबर ज़रूर डालिएगा आप लोग, उससे आप लोग को भी आइडिया रहता है। और इनकी assignment बहुत कंजस्टेड करके लिखी गई है, आप थोड़ा सा इसको थोड़ा सा फैला फैला के लिखिएगा, इनके शब्द बहुत ज़्यादा कंजस्टेड किए हुए हैं, थोड़ा सा फैलाइएगा। ये assignment इक्कीस पेज की है टोटल, आप ऐसा लिखिएगा कि ये twenty six twenty five page तक जाए ही जाए। और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अभी आप ये सब जो कहानी है ये सब आप सुन लीजिए, उसके बाद आप लिखना स्टार्ट कीजिएगा। जितनी ये कहानी है सब आप सुन लीजिए, तो आप लिखने के बाद ये सब चीज़ अप्लाई कैसे कर पाओगे। तो ये सारी कहानी आप अभी एक बार सुन लीजिए, फिर आप लिखना स्टार्ट कीजिएगा। ओके, और एक और मुझे एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन देनी थी इनकी assignment के बारे में। ये assignment लिखी तो बहुत अच्छी है, लेकिन याद नहीं आ रहा क्या बोलना था।
हम्म, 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 हम्म। इनके जो पेजेस हैं उसमें होल नहीं है। फाइल के पेज लेना है, लेकिन ये पता नहीं कौन सा पेज लिया इन्होंने। कहा फाइल के पेज है लेकिन उसे होल करना पड़ता है पंचिंग होल पे मशीन से। सो ऐसा आप लोग मत लीजिएगा, आप लोग फाइल के पेज लीजिएगा जिसमें होल पहले से रहता है, और बोथ साइड रूल लीजिएगा जिसमें दोनों तरफ लिखना रहे। अगर इन द केस किसी में आपको आगे जाके जैसे BPCC और भी जो भी आपका कोई ऐसा कोई कोर्स है जिसमें इमेज बनानी पड़ती है तो उसमें वाइट पेज काट के चिपका के इमेज बनाइएगा, या तो वन साइड रूल और वन साइड ब्लैंक पेपर पे आप assignment लिखिएगा, और ऐसा बनाइएगा कि ब्लैंक वाले साइड आपका इमेज छप जाए। ऐसे कोशिश करके आप assignment बनाइएगा। रूल साइड पे इमेज नहीं बनती है, आपको मैं बता दूं। और अच्छे सी, अच्छे से अच्छी राइटिंग बनाने की कोशिश कीजिएगा, उसमें बहुत ख़राब राइटिंग मत लिखिएगा। और क्या बोलते हैं, जो जितने सारे मार्क्स, मार्क है वो सब याद से लगा दीजिएगा, कॉमा और बहुत सारे जो होता है डॉट, लाइन, डैश, ये सब होता है ना, वो सब लगा के लिखिएगा जैसे कि वो आपके assignment अच्छी लगे। और जेल पेन से और बॉल जेल पेन से मत लिखिएगा, और सिर्फ ब्लैक और ब्लू बॉल पेन का इस्तेमाल कीजिएगा, डॉट पेन का और कुछ इस्तेमाल मत कीजिएगा। तो गाइस, और यहाँ पे इंफॉर्मेशन सारी ख़त्म होती है। और मेरी तरफ से एक और इन्फॉर्मेशन है, अपने assignment का क्वेश्चंस को हमेशा पॉइंट आउट करके अपनी बुक में रखिएगा, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, क्योंकि यहीं से आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम पेपर्स तैयार होता है और यही जाके आगे एग्ज़ाम पेपर्स की तरह रूप ले लेता है। तो इसे अच्छे से तैयार कीजिएगा एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, सो आपका एग्ज़ाम भी बहुत अच्छे जाएंगे। सो गाइस, और किसी भी तरीके की अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए मुझसे या किसी और बेस पे, सो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में। और अगर आप मुझे मैसेज करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे Instagram, telegram, Snapchat बहुत सारी आइडिया दी गई है, आप कहीं पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। और मेरे चैनल पे फर्स्ट ईयर बी पी BAPCH की सारी assignment आएगी और सेकेंड ईयर की भी। सो गाइस, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। और गाइस, मिलते हैं एक नेक्स्ट लेवल के नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. और मुझे कुछ कहना था जो मैं शायद भूल रहा हूँ कि चैनल पे प्रीवियस ईयर पेपर की भी वीडियो पड़ी है, गाइड की वीडियो भी पड़ी है, और क्या बोलते हैं एग्ज़ाम प्रीवियस और assignment की भी वीडियो पड़ी, प्री-, प्रीवियस ईयर की assignment वीडियो भी पड़ी हुई है, और एग्ज़ाम पेपर वीडियो और practical वीडियो। practical वीडियो में बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होगा कि BAPCH का practical में क्या होता है। सो आप लोग practical वीडियो जरूर देखिएगा, उससे आप लोग को एक आइडिया हो जाएगा। सो गाइस, अब मैं बोलना बंद करता हूँ, आप, आप लोग शुरू से assignment फिर से देखना स्टार्ट कीजिए और लिखिए सारे रूल्स को फॉलो करते हुए, तभी आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे। Thank you for watching, bye bye.